सब्स्क्राइब किजिए ट्रिकी बासीट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हमारे लेटेस्ट वीडियो के अफडेट पाने के लिए दोस्तो अगर आपके पास रेटमी 4 या कोई भी अधर डिवाई से जिसमें काश्ट का उप्शन है तो आज मैं आपके वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने इस फोन को किसी भी लैप या पीसी में कैसे काश्ट कर सकते हो बिना किसी एप के वायरलेसली और इसमें आपको को आप की कोई जोड़त नहीं पड़ेगी तो बस इस वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं नमस्कार दोस्तो मेरा नामें सिध्धार तो आप देख रहे हैं आप ट्रिकीवाई सीट चैनल तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है कि Redmi 4 के Redmi के जितने भी डिवाइसे आते हैं इसमें काश्ट का ओप्शन आपको मिल जाता है जैसे अगर आपको नहीं पता है ये ओप्शन कहां रहता है तो आपको सिंप्ली सेटिंग में जाके मूर वाले ओप्शन पर आप चेक करोग है तो आपको मैं बता हूंगा कि इस आप डिवाइस को कैसे काश्ट कर सकते हो बीना किसी एप का यूज की लिप टॉप में तो आपको लिप टॉप में करना क्या है आप इसे कैसे काश्ट करोगे मैं उसे बता देता हूं सबसे पहले तो मैं आपको बता दों कि आपको कि आजाएगा और जैसे आपके जो PC का नाम रहेगा हुआ यहां पे सूने लगेगा और लिखेगा कि जैसे आप देख रहे हैं कि इसी भी डिवाइस किसी भी डिवाइस से वाइसली कनेक्ट होने के लिए तयार है तो आपको फोन में कैसे इसे करेंट कराना है तो मैं उसे कि आपको देख सकते होने पहले कनेक्ट कर आया था कि आप कर आया है जैसे मैं आपको देख सकते हो इस मेरे में ब्लूट के स्क्रीन पर कि अब यहां से ये phone अच्छी तरीके से यहां पे cast हो चुका है अब इसमें आप जो भी अपने phone में करोगे वह आपको यहां पर आप तिख सकते हो कि अब यहां पर जो भी आप करोगे आप अपने laptop में उसे देख सकते हो तो वालेसली बीना, आपने देखा कि यह जो Windows का default इसमें दिया गया है, आप इसे use कर सकते हो, तो जैसे आपने कोई भी आप काना कि आप दिख सकते हो कि आप यह तरीक छिव अपने ठोट को रिप टॉप में कास्ट करने का रहिए इसमें उसका आप सब कर सकते हो वीडियो को लैक करें कमेंट करें, सेयर करें और चैनल पे ना होते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग, मिलते हैं नई वीडियो के साथ सी यू सून